अरे जीजी सावन तो तुम्हें ही ख़तम है यह मैं बर्तन काई सबसूँ अरे यह तो बिल्कूल ही ख़तम हो गए रानी देखू किसी को बेश दियों किसी से मंगाती तू दस मिनट किसी का काम करके आँ और मैं इतने ही मंगा के रखूंगी पर उन तो दूप बहुत जादा ह फ्रांट बस उसके बाद दिदी ने लिक्विट बिमवार बनाने के लिए मुझसे मांगा 100 ग्राम जितना नमक मेरे पास खड़ा नमक था मैंने खड़ा नमक दे दिया अगर आप लोगों के पास खड़ा नमक नहीं है जो नॉर्मल नमक होता है आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं और उसे हमने डाल दिया इस कड़ाई के अंदर और भाली पेंदे की कड़ाई ने तो बहुत ही बढ़िया है और उसमें हम डाल देते हैं नमक से जस डबल जितना पानी फ्रंट्स यह विम्वार वास्ता में बहुत ही बढ़िया बनकर तयार हुआ और उसके बाद क्या किया गैस ओन करी उसमें कड़ाई रग दी और नमक को मैल्ड होने देंग और उसके बाद मैंने लिए 200 ग्राम जितने नीबू नीबू डाने से फ्रंट्स किसी भी तरीके की चिकनाई हो वह बहुत ही इची साफ हो जाती है एकदम केमिकल फिदी हमारा विम्वार बनकर तयार होगा साफ उतर चुटे-चुटे से नीबू ते घर में पड़े हुए साफ पर तब कर लिए दिया दो ya आर दो चुटे-चुटा उन्हें में इसे उभलने के लिए तहिया दो प्रेश्यकूकर में डाल दिया परशी कूकर कट कर लिए पहले उसमें डाला एक बड़ा ग्लास भर के पानी अधकर लगा दिया और 2 सीटी अने तक हम इसे उभलने द पानी में अच्छे से मिक्स हो गया है अब कोई भी इसमें गुटली अगेरा नहीं है यानि कि जो नमक था एक दम बढ़िया मैल्ड है और दो सीटी आ गई है और यह देखिए जो नीबू थे वह भी बढ़िया से उबल चुके हैं इसली इस तरीके से करते हैं तो वह मैश हो अब इन्हें हम कर लेंगे बिल्कुल थोड़ा सा ठंडा क्योंकि अभी तो बहुत ही जादा गरम है तो ठंडा फटा फट करेंगे क्योंकि रानी के आने का समय है और यह हो गए हमारे जो नीबू थे वह थोड़े से ठंडे और उसके बाद मैंने इसे डा दिया मेक्सी के ज सकते हैं और यह लीजे बड़े असा पेस्ट बंकर तयार है और इधर जो नमक रखाता है उसके उपर एक स्टेनर रख लिया और उसमें हम इस तरीके से छान लेंगे क्योंकि थोड़े बहुत मोटे टुकड़े रही जाते हैं और इसे दुबार से एक बार मेक्सी के जार मे पानी डालेंगे फिर से पीसलिया और इसे ढ़ल दिया डल जिससे सारा पल बड़ी हासा निकलकर तयार हो जाएगा आपकी बारी में थे हाठ से अच्छे से उख लेती हूँ और यह देखिए बिल्कुल बड़ी हासा हमारा यह पेस्ट तयार हो गया है नमक में सर्फ में बड़ी हासा मिक्स कर लेते हैं तो इसमें हम डालेंगे एक बड़ा गिलास भरके पानी फेर्स इतनी सामगरी में आपका करीब एक से डेल लीटर विम्वार बनकर तयार हो हैं लेकिन कलर डालेंगे तो पिलकुल बजार जैसा लोक आजएगा इसकी बाद बीच-बीच में हिलाते हुए मैंने इसे करीब आठ से दस मिनट तक पकाया और देखे काफी गाड़ा सा हो गया है तो थूरा सा पतला कर लेते हैं उसके लिए मैंने एक गिलास जितना पानी और डाल दिया एट लास हमारे जो विमवार बनकर तयार हुआ था यह करीब डेर लीटर था और उसके बाद और दो मिन अट उबाला और देखे बढ़िया सा उबलकर तयार है इसमें एक और सपेशल चीट डालेंगे और वह है सपेज सिर्का या विनेगर नॉर्मली सभी ग बादू की तरह काम करेगा बहुत ही बढ़िया उनकी सपाई करेगा और बस दो मिनाट और पकाया इस समय हो सकता है कि आपको दिखने में थूड़ो सा पतला लग रहा हो लेकिन जैसे जैसे गाड़ा होगा यह थीक होता जाएगा और अगर आपने बहुत जादा गाड़ा बना लिया तो बरतन साफ करने में भी दिक्कत आएगी तो बस धी पर बनकर तयार है तो थोड़ा सा ठंडा कर लएते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी किया ड़िक से आपके किस बीवई तरीके से और कि कितने बढ़िया साफ होते हैं तो यह मैंने पितल बडतनल ल तुलसल जी में डल जालने के लिए जो हम घंटी का यूज़ करते हैं वह सब बहुत जादा काली हो जाती है तो बस उस पर करेगा यह एकदम जादू की तरह काम अब यह तुड़ा सा गरम भी है तो बस हलका हलका सा लगाते जाहिए और लगाने के साथ साती आप देखेंगे क अब आपके बरतन बहुत ही बढ़िया से नीट एंड क्लीन हो जाएंगे तो चलिए वह घंटी तो बढ़िया साफ हो गई है तो अब यह लोटा साफ करके दिखाते हूं और यह देखेंगे रब करने की भी कोई ज़रूरत ने पड़ी है बस लगाया बर क्योंकि वहां दो करके दो लारी दो नीचे कि नारी थोड़ी सी गंदी हो जाती है तो वस तूड़ा वह तो मैंने लिक्विट विवड डाला चमच के साथ हल्का सा रब किया और यह कैसे बढ़िया हो खेलागे वे पी एक दम करना चाव ड़्यक्स चांदी के भगवान जी होते हैं या आपके पास चांदी का कोई शोपीस है कोई आपके पास जग या गिलास वगवारा है वो सब भी बहुत ही बढ़िया साफ हो जाते हैं तो बस यह मेरे चांदी के जो भगवान जी थे काफी काले से हो गएते तो दिदी ने काला मैं तुझे इने भी साफ करके दिखाती हूँ तो बस तोड़ा सा मैंने यह बिमवार लिया और इसको मैंने एक नए बुरुष के साथ क्योंकि भगवान जी है आप नॉर्मल पूराना बुरुष यूज़ ना करें इसे इस तरीके से हलका हलका सा हम रब कर देंगे और बस रब करने पर से ही आप देखेंगे कि हमारे जो भगवान जी बगरा एक दम बड़ी हासाफ हो जाएंगे और बुरुष के इस्तेमार आपको इसलिए करना है क्योंकि इस तरीके की जो मुर्तियां होती है इनमें पतली-पतली किनारियां होती है जिसमें गंदगी फजाती है और इसे 10 मिट के लिए छोड़ दिया और उसके बाद 10 मिट बादी आप देखें कि देखें जो बिल्कुल काली से मानी मुर्तियां थी बिल्कुल साफ हो गई है और अगर आपका मन मानता है और आप रख सकते हैं तो 10 मिट के लिए आप इस विमवार में भगवान जी रख दीजे मेरा मन नहीं मानता है क्योंकि भगवान से एक आस्थर जोड़ी होती है त और आप दौन में डिफरेंस देख सकते हैं कि पहले कितने कालिस देते हैं और मेंटों में कितने एकदम नीटन क्लीन हो गए हैं एकदम साफ हो गए हैं बस थोड़ी से नमक नीबू और सर्फ से हमारा ये बहुत सारा बिमवार बन कर तयार है जो कम से कम तीन से चार महीने की सी जना कितना मला दिया तेरे नमक से बिम वाहिने ये तErीचा कि टकान कि आता है लिए थिरे ऊपना होई हैं सही हौ है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले